नमस्कार दोस्तों, आज फिर मैं आप सबका स्वागत करता हूं। और ITC share की लेटेस्ट न्यूज़ क्या है और इसके फ्यूचर टारगेट क्या बनते हैं। दोस्तों, न्यूज और चार्ट एनालिसिस के माध्यम से आपको फ्यूचर टारगेट भी यहाँ पे हम लोग प्रिडिक्ट करें। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखना जरूर ना भूलें और पूरा वीडियो देखेंगे तो लास्ट में हम लोग टारगेट्स के बारे में बताएंगे और स्टॉप लॉस भी बताएंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं ITC share के लेटेस्ट न्यूज के बारे में। ITC share की लेटेस्ट न्यूज बहुत ही अच्छी निकल के आ रही है दोस्तों। ITC to strength dairy business in eastern region. Eastern region में वो अपना फैलाव कर रहे हैं बिजनेस का और डेयरी बिजनेस खास करके मिल्क बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। ITC का टारगेट है दूसरा कि सेवलॉन से वो 1 करोड़ रुपए 1000 करोड़ का बिजनेस करने वाले हैं। और तीसरा ITC का फियामा ने लॉन्च किया है my happiness an initiative lead to conversation on mental well being on world mental health day. तो मेंटल हेल्थ डे पे ये कुछ ना कुछ न्यू कर रहे हैं, फियामा ने लॉन्च किया है। और चौथी चीज़ है ITC increases stake in Delectable Technologies to 20%। तो चार बड़ी बड़ी न्यूज हैं ये, जिसकी वजह से अब ये शेयर ऊपर जाएगा और डेफिनेटली जाएगा। एक दो दिन का हो सकता है करेक्शन देखने को मिल जाए, लेकिन ये डेफिनेटली शेयर ऊपर की तरफ अब जाएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं चार्ट के माध्यम से एनालिसिस करते हैं कि क्या जा सकता है। सबसे पहले हम आपको कंपैरिजन बताते हैं ITC, Godrej consumer और हिंदुस्तान यूनिलीवर के तीनों में सबसे अच्छा कौन सा शेयर होगा और क्यों लेना चाहिए। दोस्तों आप देखें तो P/B देखिए तो सबसे कम ITC का है और P/E भी सबसे कम ITC का है, यानी कि प्रॉफिट टू इक्विटी और दूसरी चीज प्रॉफिट टू बुक लेवल जो है ये आपका प्राइस टू बुक लेवल और प्राइस टू इक्विटी लेवल ये आपका ITC में सबसे कम है और सबसे कम शेयर प्राइस की वैल्यू भी 168। तो यहाँ से रिस्क रिवॉर्ड अच्छा मिल सकता है। रिस्क रेशियो भी देखें तो तीनों शेयर का लगभग 16 से 17% के आसपास का है और डिलीवरी भी ठीक ठाक है सभी शेयरों की। तो चूंकि FMCG sector बहुत दिनों से चला नहीं है, अभी इसकी चलने की बारी आ गई है, तो ITC का शेयर जरूर बाई करें और होल्ड करें टारगेट के लिए। लगभग लगभग 185 से 190 तक के टारगेट आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं। ITC का स्टॉक एनालिसिस 1 मंथ का व्यू क्या कहता है? 1 मंथ का व्यू ये है कि 168 पे करंट प्राइस है और जैसे ही ये 173 को क्रॉस करेगा दोस्तों, ये इसमें काफ़ी मेजर अपसाइड मूवमेंट आएगा और वो अपसाइड मूवमेंट आपको 190 तक भी ले जाके जा सकता है। करंटली 50 MFI indicate कर रहा है मनी फ्लो इंडेक्स की करंटली ये ना ही ओवरसोल्ड ना ही ओवरबॉट जोन में है, तो डेफिनेटली बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी है। मेरा सजेशन ये है कि 165 के लेवल पे बाई करिए, स्टॉप लॉस 158 का लगाइए और टारगेट लगभग 184 तक के एक मंथ में आने को मिल सकता है। ITC का स्टॉक एनालिसिस 3 मंथ का व्यू ये कहता है कि बॉलिंगर बैंड ये सजेस्ट कर रहा है कि आपको स्टॉप लॉस जो रखना है वो 162 का रखना है, लोअर बैंड सजेस्ट कर रहा है और अपर बैंड 184 का सजेस्ट कर रहा है। यानी करंट लेवल पे आप बाई करिए, टारगेट 184 के होंगे और 162 का स्टॉप लॉस होगा। मनी फ्लो इंडेक्स 19 इंडिकेट करा है कि काफ़ी ज़्यादा ओवर होल्डिंग हो चुकी है। अगर आप 3 मंथ के नज़रिए से, तो डेफिनेटली बाइंग अपॉर्चुनिटी है, 3 मंथ के नज़रिए से इसको बाइंग करें। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, तो ग्रीन कैंडल्स बननी शुरू हो गई हैं, तो ये एक अच्छा संकेत है शेयर के लिए और डेफिनेटली ये अपसाइड मूवमेंट दिखा सकता है। मैं ये सजेस्ट करता हूं दोस्तों, एक्सपायरी के लिए, अक्टूबर मंथ की एक्सपायरी के लिए ITC share का कॉल ऑप्शन लीजिए, 170 वाला कॉल ऑप्शन लीजिए, 4 रुपये 35 पैसे, 4 रुपये 40 पैसे पे है। आप इसको करेंटली जो बाई करना है आपको 3 रुपये 70 पैसे पे या 4 रुपये के आसपास भी बाई कर सकते हैं। और वहां से आप स्टॉप लॉस जो लगाना है आपको दोस्तों, तो वो लगाना है लगभग 2.5 रुपये का स्टॉप लॉस लगाना है। 4 रुपये पे बाई करिए, 2.5 रुपये का स्टॉप लॉस लगाइए और लगभग आने वाले दिनों में 9 रुपये तक के भी लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो फिर से दोस्तों बता रहा हूँ, 170 का कॉल ऑप्शन लीजिए, आपको 4 रुपये के लेवल पे बाई करना है, 2.5 रुपये का स्टॉप लॉस लगाना है 2 रुपीज़ 50 पैसे का, और अप साइड जो है लगभग लगभग 8 से 9 रुपए तक के आपके लेवल देखने को मिलेंगे एक्सपायरी तक। ITC limited का शेयर एनालिसिस क्या कहता है निफ्टी डेटा पे, तो 52 वीक का जो लो बनाया वो 134 का बनाया, 52 वीक का जो हाई बनाया वो 266 का बनाया, VWAP 167 के अराउंड है जो जिसके नियर अबाउट प्राइस है। डिलीवरी और रिस्क रेशियो बहुत ही अच्छा है, ट्रेडेड वॉल्यूम बहुत अच्छे हैं, P/E और P/B भी बहुत ही अच्छा है। तो डेफिनेटली इस लेवल पे बाइंग अपॉर्चुनिटी है ITC में। अच्छे शेयर में जब भी ओवर होल्डिंग होती तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह देखना चाहिए और इसको हमें बाई करना है, और जिसके पास है वो होल्ड रखें। हमारे जो टारगेट होंगे एक मंथ में 184 के होंगे, लगभग 10% रिटर्न के। स्टॉप लॉस जो होगा 158 का होगा। तो डेफिनेटली इस लेवल पे बाई करें और अगर 3 मंथ का नजरिया है तो डेफिनेटली ये शेयर 200 तक के भी लेवल दिखा सकता है। तो ये था दोस्तों ITC share के बारे में। अगर आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए और हमारे telegram channel से इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए ज़रूर जुड़िए। Thank you दोस्तों।